कि अगर आपके पास कोई खुद की वेबसाइट नहीं है तो आप डिरेकली फेसबुक के जरीए एफिलेट मार्केटिंग जो है वो कैसे कर सकते हैं तो यह जो है मैं आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को प्राक्टिकली दिखाने वाला हूँ कि क्या चीज़े आपको करनी होती है किस तरह से आपको करना होता है पूरा सेट अप ताकि जो है आप मैक्सिमम ऑडियन्स तक पहुंच सके वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा मेरा नाम है मंजीत सिंग और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल मंजीत डिस्टल मार्क एक्सपर्ट तो चलिए चलते हैं सीज़े लापटॉप स्क्रीन पर वहीं चलके देखते हैं कि किस तरह से आप अपने एफिलेट प्रोडुक्ट्स को जो है विदाउट वेबसाइट डिरेक्ली सोशल मीडिया यानिकी फेस्बुक के जरीए जो है आप आपने बहुत आपके एफिलेट को ही प्रोड करते हैं बहुत सारी एसी वेबसाइट बनी हुई है देख सकते हैं कितना डिटेल में यहां पर चीजें एक्स्प्लेइन करी जाते हैं वह यहां पर आकर पूरी चीजों को समझ सके और आगे जाकर वह उस पर बाई कर सके लेकिन अगर आपक चाहते हैं और अच्छी खासी इंकम जो है जनरेट करना चाहते हैं तो फेस्बुक के उपर आपको सबसे पहले तो क्या करना एक पेज बना लेना और पेज बनाने के लिए कोई बड़ा काम नहीं करना है यहां पे आप बहुत असानी से अपनी प्रोफाइल के जरीए देखाने मिंदा फैसे बनेट करेंगे और यहां पर आपको शॉप का जाकर्स प्रेसे दोग्र मिर जाएका और यहां पर आप देख सकते हैं इस शॉप के औप्ष्ण का इस्तेमाल करके आफिस रहान आपनी प्रोदक्टारिंस यहां फेस्बुक के ऊपर दिरेक प्रुएक पर ट्लेक्ट को पोस्ट करके मैं यहां से इसको शेयर करूँ तो यहां पे आपको add product के उपर click करना है तो यहां पर आप देखें लिखा हुआ है add product detail आप यहां पर product की फोटो डाल सकते हैं यहां पर product की जो image वीडियो है अगर आपके पास तो आप वो डाल सकते हैं तो यहां पर मैं add photo के अपर click करता हूं तो यहां से आप select file पे click कर सकते हैं और करने के बाद जहां पर भी आपने photos को जो है आपको open करना है यहांपर जो है सारी photos को जो जो भी आपको डालनी है उसको आप यहाँ पर open करेंगे तो यह देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपकी सारी photos हमने बिल्कुल ले ली है इसके बाद आप जो है use 5 photo पर यहाँ पर click करने के बाद अगर आप और डालना चाहते है फोटो तो यहाँ पर और भी डाल सकते हैं पर ऐसी को requirement है आपके पास अगर यह तरी minimum भी है कोई दिक्कत निया आप कर सकते हैं अब आपको लिखना यहाँ पर product का नाम अब product का नाम जो है आप यहाँ से यह भी डाल सकते हैं डालने को लेकिन मैं आपको suggest करूँगा कि आप जो है proper तरीके से डालें ऐसा attract करता हुआ जो अगर डालेंगे जैसे की best massage chair full body recliner zero gravity for home and office और हमने वही चीज़े डाली है जो यहाँ पे है बट हमने थोड़ा सा उसको different डाल दिया तो हम इसको paste कर देते हैं यहाँ पे यहाँ पे model number के साथ में आ गया अब इसकी pricing की बात करें तो pricing के लिए वापस आप यहाँ पे आ सकते हैं तो यह जो इसका price है इसको आप यही से सिर्फ copy करें और copy करके यहाँ पे directly paste कर सकते हैं और यहाँ पे this product is on sale इसको बिल्कुल टिक ना करें अगर कोई deal बगर डाल रहे हैं तो in that case आप डाल सकने हैं अदर बाइस यह बिल्कुल भी मट डाले अब यहाँ पे जो description है तो description के लिए वापको कहीं नहीं जाना है आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे यह रहा special symbol या फिर आप यहाँ पे कुछ बता रहा हूँ यहाँ पे इसमें ऐसा gap दे सकते हैं तो यह आपका इस तरह का कुछ gap दे सकते हैं यहाँ पे जो आपने लिखा है जो description डाला है वो थोड़ा सा user के जो eye appealing होना चाहिए मतलब उसको लगना चाहिए कि हाँ आपने कुछ मेहनत करी है ऐसा नहीं कि हमने यहाँ पे पूरा एक ही साथ में डाल दिया उसमें समझ में नहीं आएगा अब यहाँ पे आगे कोई decoration या ऐसा कुछ नहीं किया यहाँ पे simple सा मैंने हर line के बाद एक gap दे दिया तो यहाँ पे थोड़ा सा आई appealing होगे तो यहाँ पे पता चला है कि यह point wise जो चीजें लिखी गई है तो ऐसा आप यहाँ पे कर सकते हैं यहाँ पे जो है यहाँ पे जैसे approval यहाँ पे जो भी product डालते हैं वो उनकी guideline के according होना चाहिए को ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कहीं से कुछ भी करते जा रहे हैं आप spamming नहीं करनी है basically गलत काम नहीं करना सही करना है तो उसके बाद visibility जो है आप देख सते हैं आपे public रखना चाहते हैं अनलिस्ट करना चाहते हैं तो हम public करना चाहते हैं और जो product आप डाल रहे हैं उसकी condition क्या है new है री-furnished है या फिर जो है fair है good है और यहां पर used वालों की बात हो रही है या like new है तो आप अभी हमारा यह product बिल्कुल new है तो हम इसको new पर करने के बाद add product के उपर click करेंगे तो जैसे add के उपर हम click करते हैं तो यह product हमारा add हो चुका है ऐसे ही आप जितने अपने product हैं उनको वह आप यहां पर daily basis पर add कर सकते हो जैसे यह approve हो जाएगा तो यह आपके page के उपर जो है यहां पर जैसे home पर जाओ तो यहां पर भी list हो जाएगा जैसे कि यहां पर तो यह जो detail है यह हम यहां पर create post के जरीए डाल सकते हैं इन दोनों का shop क्या और इसका जो है दोनों का बात करें तो shop पे अगर कोई click करता है तो यहां पर सारे product आपको एक बाइए के साथ एक के साथ एक के साथ एक जो है वह यहां पर दिखने लग जाते हैं तो यह बहुत ही बहतरीन तरीका है प्रमूट करने का अपने affiliate product को और ताकि जो है हम जो है अच्छे से अपने products को जो control में रहेंगे तो कल को जो है अगर आपका कोई भी addition करना है आपको इसके अंदर कुछ edit करना है राइक तो आप बहुत आसानी से इसको edit कर सकते हैं तो वह सब आप यहां पे चेक करने के बाद आप इसको को edit करके वापस से update कर सकते हो तो जैसे यह प्रूफ हो जाएगा तो यहीं से आप इसको far country करना भी start कर सकते हो और यहीं से आप इनको promote करना भी start कर सकते हैं यह i hellies यह बहूत two बेस्स थरींगा वैसे वैसे आपका जो conversion ratio है, affiliate का वो बढ़ता चला जाएगा, तो ये जरूरी नहीं कि आप यहाँ पे सिर्फ Amazon के डाल सकते हैं, बहुत सारी other websites भी available हैं, जिनके बारे में मैंने already explain किया हुआ है, तो आप वो videos देख सकते हैं कि कौन-कौन से यसी top 5 websites हैं, जिनके जरी आप affiliate कर सकते हैं, तो ये भी एक one of the best तरीका है, without website अपने affiliate program को promote करने का और maximum audience तक पहुँचने का और अपनी income को double करने का, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कि किस तरह से आप website के बिना अपने products को affiliate कर सकते हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो लाइक करें, शेर करें, और जिननों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब मीगा, उनसे request करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और साथी साथ बेल का इकन दबादे ताकि आने वाले वीडियो के notification जो है आपको मिल सकें, फिर मिलते को और ने वीडियो के साथ, तिल देन, stay safe.